हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों कैसी चल रही है आपकी english conversation की प्रैक्टिस? आज फिर हम एक english conversation की एक प्रैक्टिस करेंगे और आज जो दोस्तों थीम है, जो कि क्या टॉपिक है, किस पर बातचीत होगी, वो ये है कि दो दोस्त कुछ दिनों के बाद मिले हैं। तो अगर कुछ दिनों के बाद मिलते हैं तो कैसे कैसे बातचीत हो सकती है। जैसे अगर आप कभी अपने किसी फ्रेंड से कुछ दिनों के बाद मिले हो तो जनरली जनरली कैसी कैसी बातचीत होती है, वही बातचीत आज हम सीखेंगे। तो conversation practice हमारा आज का टॉपिक है। तो दोस्तों आगे बढ़ने के पहले मैं आपको एक ये बात बता दूं कि मेरे चैनल पर एक प्लेलिस्ट है जिसका नाम ही है english conversation practice. उस पर मैंने अलग-अलग सिचुएशन पे इसी तरह के डायलॉग्स कन्वरसेशन की प्रैक्टिस के लिए उस उनके वीडियोस बना करके मैंने दिए हैं। और मेरी कोशिश ये है कि लाइफ में जितनी भी सिचुएशंस हो सकती हैं, हर सिचुएशन के ऊपर आपको एक इस तरह का टॉपिक बना के दे दूं जिससे कि आपको इंग्लिश में बातचीत करने में आसानी हो और आप आसानी से इंग्लिश में कन्वरसेशन कर सकें। तो दोस्तों दो लोग हैं चाहिए हमको ये बातचीत करने के लिए। दो फ्रेंड्स मिल रहे हैं, मिले हैं तो आपस में बातचीत हो रही है। एक है ए, एक, एक है बी। अगर आपको इस तरीके से प्रैक्टिस करनी हो तो आपको अपने एक फ्रेंड को अपना पार्टनर बनाना पड़ेगा, जिनके साथ आप एक को ए का पार्ट करना चाहिए, एक को बी का पार्ट करना चाहिए। अच्छा दोस्तों, इसकी ना थोड़ी ज़्यादा प्रैक्टिस भी करनी चाहिए। जैसे एक बार एक राउंड कंप्लीट हो जाए जब, तब क्या करना चाहिए आपको कि जिसने ए का पार्ट पढ़ा था उसको बी का पढ़ना चाहिए और जिसने बी का पढ़ा था उसको ए का पढ़ना चाहिए। इसको बदल बदल के तीन चार बार पाँच बार प्रैक्टिस करने से आपकी खूब अच्छी प्रैक्टिस बन जाएगी। तो दोस्तों आते हैं कि इसमें ये सीखते हैं कि इसमें क्या क्या सेंटेंसेज यूज़ हुए और हम कहाँ कहाँ उनको यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे मिला किसी से कोई, तो या आप किसी से मिलेंगे या मैं किसी से मिलूंगा, तो हम कैसे बोलते हैं हाय how are you. Hindi में क्या होता है दोस्तों कि और भाई कैसे हो। तो हाय का मीनिंग दोस्तों तो डिफाइन नहीं किया जा सकता, ये तो एक अभिवादन करने का तरीका है, ग्रीट करने का तरीका है। मेरे चैनल पे दोस्तों एक और भी प्लेलिस्ट है, वो है english conversation टॉपिक्स। एक है english conversation practice और एक है english conversation टॉपिक्स। उस टॉपिक्स वाले प्लेलिस्ट में अगर आप जाएंगे तो आपको एक वीडियो मिलेगा मीट एंड ग्रीट, मिलना और अभिवादन करना। तो मैंने उसमें वो सारे तरीके बताए कि जब हम मिलते हैं किसी से तो कितने तरीकों से हम हाय बोल सकते हैं, कितने तरीकों से how are you, आप कैसे हो ये पूछ सकते हैं, और कितने तरीकों से मैं अच्छा हूँ या मैं अच्छी हालत में नहीं हूँ ये बता सकते हैं। वो भी एक वीडियो है दोस्तों, तो आपको वो भी देख करके और भी अच्छी तरह से सीखना चाहिए। तो किसी ने उसने पूछा हाय how are you, यानी और भाई कैसे हो। तो बताने वाले ने कहा oh couldn't be better, how about you. अब दोस्तों ये कुडंट बी बेटर क्या है? जैसे हमसे कोई पूछता है हिंदी में और भाई कैसे हो, तो जनरली हम लोग क्या बोलते हैं कि एकदम मस्त, बिल्कुल मस्त। तो मस्त का मतलब क्या है कि यानी कि सब कुछ बहुत ही अच्छा है, ये हम कहने की कोशिश करते हैं कि मेरा सब कुछ एकदम परफेक्टली चल रहा है, सब कुछ सही है बिल्कुल। तो जब भी आपको इस तरीके से बोल रहा हूँ कि मैं इतनी अच्छी हालत में हूँ कि इससे अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता, एकदम बिल्कुल मस्त, तो आप ये वाला फ्रेज यूज़ कर सकते हैं, oh couldn't be better, couldn't be better. इसमें थोड़ा स्टाइल भी है, कुडंट बी बेटर, चाहे बिना स्टाइल के भी बोले, जैसे ही बोले, कुडंट बी बेटर, एकदम मस्त। और उसके बाद चूंकि उसने हमसे पूछा कि मैं कैसा हूँ, तो मुझे भी पूछना चाहिए भाई तुम कैसे हो।
तो हाउ अबाउट यू ये बोल के आप पूछ सकते हैं। हाउ अबाउट यू यानी तू बता, तेरा क्या चल रहा है? तो उसने कहा प्रिटी गुड कि मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अब दोस्तों प्रिटी गुड का क्या मीनिंग है? तो ये जो वर्ड है प्रिटी प्रिटी का की कम से कम दो मीनिंग तो है ही। एक मीनिंग है एडजेक्टिव में, जब प्रिटी का मीनिंग होता है सुंदर, जैसे शी इज़ वेरी प्रिटी वो बहुत ही सुंदर है। वो एक अलग यूज़ है। इंग्लिश में एक ही वर्ड की कई कई मीनिंग होती है। हमको सारी सीखनी चाहिए जिससे कि हम अच्छी इंग्लिश बोल सकें। यहाँ प्रिटी का मीनिंग है दोस्तों वेरी यहाँ पर ये एक एडवर्ब की तरह यूज़ हुआ है। तो प्रिटी का एक मीनिंग होता है ब्यूटीफुल यानी सुंदर, और एक मीनिंग होता है वेरी यानी बहुत। जैसे वेरी गुड बोलना हो तो आप प्रिटी गुड बोल सकते हैं, या वेरी बैड बोलना हो तो प्रिटी बैड बोल सकते हैं। अगर बोलो, अरे यार ये तो बहुत बुरी बात है तो आप बोल सकते हो दिस इज़ प्रिटी बैड ये तो बहुत अच्छी बात है दिस इज़ प्रिटी गुड तो प्रिटी गुड का यहाँ मीनिंग है बहुत ही अच्छा। तो आपने कहा, भाई मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ I am pretty good उसके बाद दोस्तों तो चूँकि दो कुछ दिनों के बाद मिल रहे हैं फ्रेंड्स तो एक फ्रेंड ने देखा दूसरे को कि भाई वो तो बिल्कुल बदला नहीं है, वैसे का वैसा ही है। तो उसने कहा यू हार्डली चेंज्ड अरे यार तू तो बिल्कुल नहीं बदला। यहाँ लिखा है दोस्तों, तू तो बिल्कुल भी नहीं बदला। तू तो बिल्कुल भी नहीं बदला, इसको कैसे बोलेंगे इंग्लिश में दोस्तों? You hardly changed hardly मतलब मुश्किल से, शायद ही, नहीं के बराबर। यू हार्डली चेंज ये दोस्तों यू हैव का शॉर्ट फॉर्म है यूव अच्छा दोस्तों, जब शॉर्ट फॉर्म लिखेंगे कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म तो पढ़ना भी शॉर्ट फॉर्म वाला उच्चारण ही चाहिए। इसको, इसमें ऐसा नहीं होगा कि ये लिखेंगे शॉर्ट फॉर्म में, पढ़ेंगे फुल यू हैव इसको यू हैव हार्डली चेंज नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि तो शॉर्ट फॉर्म है कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म है, इसलिए इसको पढ़ेंगे वैसे ही। इसको तो दोस्तों इसको पढ़ा जाता है यूव यूव मेरे चैनल पे एक प्लेलिस्ट है प्रोनाउंसिएशन सीखें लर्न प्रोनाउंसिएशन उस प्लेलिस्ट में अगर आप जाएँगे तो एक वीडियो मैंने इस पर बना के दिया हुआ है कि जो शॉर्ट फॉर्म्स होते हैं इस तरीके के शॉर्ट फॉर्म्स वो सारे शॉर्ट फॉर्म्स का उच्चारण मैंने उधर बहुत डिटेल में बताया है। तो आपको वो वाला वीडियो अगर आप देख लेंगे तो आपको ये इनमें महारत हासिल हो जाएगी। और अगर आपने ये शॉर्ट फॉर्म्स का उच्चारण ठीक से सीख लिया तो इंग्लिश में फ्लुएंसी अच्छी बनती है आदमी की, अगर शॉर्ट फॉर्म्स का उच्चारण ठीक से पता चल जाए तो। मैं एक अलग से वैसे भी एक वीडियो बना करके उस पर भी आपको दूँगा कि शॉर्ट फॉर्म से उच्चारण फ्लुएंसी बनाने में कैसे मदद मिलती है। तो दोस्तों इसको पढ़ेंगे you you have नहीं। तो यू हार्डली चेंज्ड कि तुम तो बिल्कुल नहीं बदले। What have you been up to अब दोस्तों इसका मीनिंग अगर ग्रामेटिकली मीनिंग देखेंगे आप word wise what have you been up to तो इसका मीनिंग है कि तुम इतने दिनों क्या करते रहे हो। लेकिन जनरली हम हिंदी में ऐसे नहीं बोलते, हिंदी में बोलते और भाई क्या चल रहा है? क्या चल रहा है तुम्हारा, कैसा चल रहा है? तो वही लिखा है मैंने इधर कि और बता क्या चल रहा है, यानी तुम क्या करते आ रहे हो, क्या करते रहे हो इतने दिनों, यानी कि जब हम पिछली बार मिले थे और अब जब मिल रहे हैं तो इतने दिनों तुम क्या करते हुए रहे हो। What have you been up to ये आपको सीख लेना चाहिए। थोड़ा अच्छी इंग्लिश अच्छी लेवल की इंग्लिश का सेंटेंस है।
आप किसी से कुछ दिनों के बाद मिल रहे हैं और आप और भाई क्या करते रहे हो इन दिनों और क्या कर रहे थे, तो आप ये वाला पूछ सकते हैं, what have you been up to. So उसने कहा you hardly changed, what have you been up to. तो उसने कहा नथिंग मच, यानी कुछ खास नहीं यार, नथिंग मच, कुछ खास नहीं। फिर उसने बताया I am doing a course in computer programming, मैं कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में, मैं कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का कोर्स कर रहा हूँ। I am doing a course. अब दोस्तों ये भी शॉर्ट फॉर्म लिखा I am, तो ये I am का कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म यानी कि शॉर्ट फॉर्म है। इसको कैसे पढ़ते हैं दोस्तों? इसको पढ़ेंगे आ, ई और म, I am. अब बहुत लोग इसको गलत सिखाते हैं, आम आम एम पता नहीं क्या क्या, वो सब गलत है। इसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है आ, ई और म, I am, I am. तो बोलेंगे I am doing a course in computer programming, मैं कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में कोर्स कर रहा हूँ। अच्छा दोस्तों, यहाँ पर सीखने के लिए क्या है? सीखने के लिए है कि हम लोगों को जब भी बोलना होता है कुछ खास नहीं, तो जनरली अपने देश में कैसी इंग्लिश चलती है, वो इंडिया वाली इंग्लिश चलती है, जैसे नथिंग स्पेशल ऐसे बोलते हैं हम लोग। नथिंग स्पेशल दोस्तों अंग्रेजी में नहीं बोला, बोलने का नहीं है तरीका। जो नेटिव स्पीकर्स है, जिनकी मातृभाषा अंग्रेजी है, यानी जो असली इंग्लिश बोलते हैं लोग, वो नथिंग स्पेशल ऐसे करके नहीं बोलते। तो आपको जब भी बोलना हो आगे से इंग्लिश में कुछ खास नहीं, तो आपको ये वाला फ्रेज बोलना चाहिए, नथिंग मच, नथिंग स्पेशल नहीं, nothing much, oh nothing much, I am doing a course in computer programming. तो उसने सुन के कहा अरे वाह, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग करें यार, ये तो बड़ी अच्छी बात है। तो ये तो बड़ी अच्छी बात है को आप ऐसे बोल सकते हैं, oh that's great, that's great, that's amazing, that's awesome, that's beautiful. सबका मीनिंग एक ही होता है दोस्तों कि ये तो बड़ी अच्छी बात है। ये सब पावर वर्ड्स है, amazing, excellent, great, fantastic, excellent, ये तो ये सुपर्ब, ये सारे के सारे वर्ड्स जो है दोस्तों ये पावर वर्ड्स है। ये अपनी कम्युनिकेशन की पावर को बढ़ाने के लिए इनका इस्तेमाल करना चाहिए। एक वीडियो लेसन में आपको पावर वर्ड्स के ऊपर भी बना करके दूंगा कि आप अपनी कम्युनिकेशन को इफेक्टिव कैसे कर सकते हैं। तो आगे से कभी भी आपको बोलना हो अरे वाह ये तो बड़ी अच्छी बात है, तो आप ये बोल सकते हैं फ्रेज, ओह दैट्स ग्रेट या दैट्स एक्सीलेंट, दैट्स अमेजिंग, कुछ भी बोल सकते हैं। तो दैट्स ग्रेट। तो अब दो फ्रेंड्स मिले, अब उनको एक तीसरे फ्रेंड की याद आई जिसका नाम अनिल है। तो एक फ्रेंड ने दूसरे से पूछा, अबे यार अनिल से तेरी बात हुई है क्या? यानी अनिल, जैसे यहाँ पूछा गया, have you heard anything from Anil, have you heard, heard है दोस्तों ये हियर माने होता है सुनना, तो हैव यू हर्ड, क्या तुमने सुना है, ये प्रेजेंट परफेक्ट का इंट्रोगेटिव सेंटेंस है दोस्तों, अफर्मेटिव सेंटेंस, कि have you heard anything from Anil, क्या तुमने अनिल से कुछ सुना है। तो ये तो इसका अनुवाद है, लेकिन इसका असल में मीनिंग हिंदी में हम कैसे बोलते हैं, अनिल से कुछ बात हुई है, कि क्या तुम्हारी अनिल से कुछ बात हुई है, यानी कि उस, उसकी कोई खोज खबर है तुम्हारे पास कि अनिल कैसा है, ये मीनिंग एक्चुअली पूछने का। तो उसने कहा, जिससे पूछा गया उसने आंसर दिया, I haven't heard anything from, from him since ages.
कि मैंने तो उससे तो लंबे समय से मेरी बात ही नहीं हुई है, मैंने लंबे समय से उसकी तरफ से कुछ सुना नहीं है। तो असल में हिंदी में कैसे बोलते हैं, अरे यार उससे तो लंबे टाइम से बात नहीं हुई मेरी, पता नहीं कहाँ है। तो दोस्तों इस बात को कैसे कहा गया, I haven't heard anything from him, मैंने उसकी तरफ से यानी उससे कुछ भी नहीं सुना है, यानी मेरी उससे बात नहीं हुई है। और एक फ्रेज है दोस्तों यहाँ पर सीखने के लिए, सिंस एजेस। सिंस एजेस का मतलब होता है काफ़ी लंबे समय से। तो आगे से आपको कभी भी बोलना हो बहुत लंबे टाइम से, तो आप ये वाला बहुत ही खूबसूरत फ्रेज है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं, सिंस एजेस। एज का एक मीनिंग होता है दोस्तों उम्र, वो तो आप जानते हैं एज। दूसरा मीनिंग इसका होता है युग, कि अरे यार कई युग हो गए <laughs> यानी कि कई युग हो गए बीत गए कि मेरी उससे बात नहीं हुई है। तो असल में मीनिंग है कि काफ़ी लंबे टाइम से बात नहीं हुई है। तो सिंस एजेस का मतलब है कई युगों से, यानी असल में मीनिंग है काफ़ी लंबे टाइम से। तो उसने कहा अनिल से तो मेरी उससे लंबे समय से कोई बात ही नहीं हुई है। तो पहले वाले ने कहा ओ आई सी, अच्छा। अब ओ आई सी, सी माने होता है देखना, तो इसका मीनिंग हिंदी में तो नहीं ऐसे बोलते अच्छा मैं देखता हूँ, ऐसे तो नहीं होगा। तो हिंदी में क्या बोलते हैं, अच्छा अच्छा, ओ अच्छा। तो ओ अच्छा को आप ऐसे बोल सकते हैं ओ आई सी, अच्छा, ओ आई सी। फिर उसने कहा anyway it was great talking to you, कि खैर कोई बात नहीं यार, तुमसे बात करके बड़ा अच्छा लगा। अब दोस्तों देखो एनीवे, एनीवे जब भी आप बोला ना खैर, खैर रहने देते यार, चलते आगे, खैर यार कोई भी कोई बात नहीं, हम तो उधर चल ही रहे थे ना, उधर आगे चलते हैं, या ये बात हम कर ही रहे थे ये बात कर लेते हैं, ये काम कर ही रहे थे ये काम कर लेते हैं। जब भी आपको ये खैर कोई बात नहीं ऐसे बोलना तो आप उसको इंग्लिश में ऐसे बोल सकते हैं एनीवे। एनीवे इसकी जगह पर दोस्तों एनीवेज भी बोलते लोग, कुछ लोग एनीवेज थोड़ा लो लेवल की इंग्लिश है, एनीवेज नहीं बोलना चाहिए, आपको बोलना चाहिए एनीवे। मेरा एक वीडियो इस पर भी है कि एनीवे बोले कि एनीवेज बोले, तो एक मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट है वोकैबुलरी, उसमें जा कर के आपको ये, ये वीडियो आप देख सकते हैं कि एनीवे बोलना चाहिए कि एनीवेज बोलना चाहिए। तो एनीवे यानी खैर, it was great talking to you, कि तुमसे बात करके बड़ा अच्छा लगा, आपसे बातें करना बड़ा अच्छा था मेरे लिए, यानी आपसे बात करके बड़ा अच्छा लगा, ऐसे बोलते हैं हम हिंदी में। तो जब भी आपको आगे से बोलना हो आपसे बात करके बड़ा अच्छा लगा या तुमसे बात करके बड़ा अच्छा लगा, तो आप ये वाला सेंटेंस यूज कर सकते हैं। कैसे? It was great talking to you, it was nice talking to you, it was amazing talking to you. But ये सबसे सही सेंटेंस है, और it was great talking to you, आपसे बात करके बड़ा अच्छा लगा। तो अगर कोई हमसे ये बात कहे तो हम क्या कहेंगे बदले में, हाँ मुझे भी बड़ा अच्छा लगा। तो जब भी आपको बोलना हो मुझे भी बड़ा अच्छा लगा, तो आप ये बोल सकते हैं ओ same here, same here, same here, मुझे भी, यानी मुझे भी अच्छा लगा आपसे बात करके।
तो फिर पहले फ्रेंड ने कहा कि उसने देखा कि चलो यार चलने का टाइम हो गया, catch you later. Catch you later यानी बाद में मिलते हैं। अब कैच क्या मीनिंग होता है दोस्तों? पकड़ना। इसका मतलब ये नहीं मैं तुम्हें बाद में पकड़ता हूँ, तो बाद में पकड़ता हूँ का मतलब क्या हुआ? मैं तुमसे बाद में मिलता हूँ, कैच यू लेटर। तो दूसरे फ्रेंड ने कहा सी या, कि ठीक है यार मिलते हैं। अब दोस्तों या लिखा मैंने यहाँ पे, वाई ए या, ये यू का शॉर्ट फॉर्म है। तो अगर आपको बोलना हो सी यू, उसकी जगह पे शॉर्ट में, इनफॉर्मल इंग्लिश तो शॉर्ट में चलती है ज़्यादा, जो डेली लाइफ में जो इंग्लिश लिखते हैं या बोलते हैं हम, इनफॉर्मल इंग्लिश, अनौपचारिक अंग्रेजी जो है शॉर्ट फॉर्म में ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो शॉर्ट फॉर्म में यू को या कहते हैं। तो अब तो उसने कहा सी या, यानी सी यू, कि ठीक है यार बाद में मिलते हैं। तो दोस्तों आ, मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आपको इसकी प्रैक्टिस करनी चाहिए किसी फ्रेंड के साथ, और नहीं तो फ्रेंड अगर आपको नहीं मिल रहा, अगर आप अकेले ही प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो एक शीशे के सामने खड़े होकर दोनों सेंटेंसेस आप खुद ही बोल के प्रैक्टिस कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपको दोनों जो दो लोग हैं उन दोनों की बातचीत की प्रैक्टिस अच्छी तरह से हो जाएगी। तो अगर आपको आज का टॉपिक अच्छा लगा हो और इससे लगता है आपको कि आपको फ़ायदा होगा इस इंग्लिश लिखने या बोलने में, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगले वीडियो में मैं आपको फिर एक इसी तरह की इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा, कोई बहुत ही अच्छे टॉपिक पर हम लोग प्रैक्टिस करने की कोशिश करेंगे। और अगर कोई इस तरह का टॉपिक है जो अभी जिस पर मैंने वीडियो नहीं बनाया और आप चाहते हैं कि मैं पहले उसके उस पर वीडियो बना के दे दूं आपको, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देंगे तो एक वीडियो मैं आपको उस पर भी बना करके दे दूंगा। Thank you very much, I will see you later, bye bye.